महंगाई महंगाई महंगाई, अब भैया सब जगह तो महंगाई की आग लगी हुई है।
महंगाई ने दरअसल आम आदमी का नींबू निचोड़ दिया है।
अभी आज सस्ता लग रहा है।
महंगाई इतनी कर रखी है जिसका कोई जवाब नहीं है।
महंगाई ने रसोई का बजट बिगाड़ दिया है।
तो इस आग को रोके कैसे? तो यहाँ मैं बताऊंगी थोड़े से मज़ेदार और दिमाग वाले hacks जिससे कि आप पूरा मज़ा भी लें और पैसे भी बच जाएं। और अब आपके लिए ये मैं अपनी दिल की बात बता रही हूँ, तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो, जो कि बहुत आसान है। वो जो आपको रेड बटन दिख रहा है ना, उसको सिर्फ आपको क्लिक करना है और सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने से होगा क्यों, जो भी मैं ऐसे वीडियोस इंफॉर्मेशन वाले आपके लिए लेके आ रही हूँ वो आपको एकदम तुरंत मिल जाएंगे, ज़्यादा ढूंढा ढांडी नहीं करनी पड़ेगी। तो ये है मेरे घर की पेंट्री और मैं जनरली राशन स्टॉक कर लेती हूँ क्योंकि मेरे घर में जगह है अच्छे से, तो मैं यहाँ पे राशन स्टॉक कर देती हूँ और उतना ही राशन स्टॉक करती हूँ जितना कि एक से डेढ़ महीने में यूज हो जाए। तो लिस्ट मेरी तैयार है और हम यहाँ आए हैं लॉर्ड्स होलसेल सोल्यूशन में शॉपिंग करने राशन की।
लॉर्ड्स मेरे घर से थोड़ा सा दूर है, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे राशन सारा सब कुछ मिल जाता है। यूँ कह लीजिए सुई से लेके एरोप्लेन तक आपको मिल जाती है। एरोप्लेन मिलता नहीं है, सिर्फ कहावत है।
तो आप ये लिस्ट घूम के क्या कर रहे हो आप?
क्योंकि लिस्ट बनाने से ये होता है कि तुम एक तरफ घोड़े की तरह नज़र रखते हो कि जो लेना है वही उठाओ, और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर आप सामान कुछ भूल जाते हो तो लिस्ट में होता है।
लॉर्ड्स में एंटर करते ही मैंने लिया है ट्रॉली और अपनी लिस्ट को फॉलो करते करते सभी सामान को ढूंढ लिया है और साथ में ऑफ़र भी। अब मैं दिखाती हूँ कि यहाँ पे ऑफ़र कैसे देखना होता है।
डिस्काउंट में बता रही थी, यहाँ पे ये होता है कि अगर आप एक यूनिट ख़रीदते हैं तो आपको इतने रुपए का मिलेगा और अगर आप तीन कभी यूनिट ख़रीदते हैं तो आपको सस्ता मिलता है। यहाँ पे ये कहता है बाय थ्री एंड अबव तो आपको डिस्काउंट मिलता है सेवेंटी सिक्स का।
निशा भाभी को लगता है कुछ मिल गया है।
बाय वन यूनिट एक सौ बाईस रुपये, buy two unit one one four, तो हमें छः रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो मैंने दो यूनिट्स ले ली।
तो अनंत्या आनंद क्या खाती हैं? <laughs>
मैं अनंत्या का ये फेवरेट है तो ये मैं न्यूटेला यहीं से ले जा रही हूँ। तो यहाँ पे दालों में मैंने सिर्फ दो दाल ली है, मिक्स दाल और अरहर दाल, क्योंकि घर पे मेरे बहुत स्टॉक पहले से पड़ा है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सब मिलता है, तो यहाँ पे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल भी मिलते हैं, वो भी फ्रेश और एकदम सस्ते दाम में।
अब मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ कि बाज़ार में पाइनएप्पल अच्छा एक सौ बीस या सौ मिल रहा है और यहाँ मिल रहा है पचहत्तर रुपये।
वो भी बड़ा साइज़ भी है, छोटा साइज़ भी है।
छोटा भी है।
वरना मैं जब जाता हूँ ना अभी तो कहते हैं छोटा वाला जो है वो अस्सी रुपये का है और बड़ा वाला है वो आपको एक सौ बीस रुपये का है।
और यहीं पे फ्रोज़न स्टोर से मैंने ले लिया अनंत्या के ही फेवरेट आइसक्रीम और याकुल्ट, और अपने लिए लिया है ये तेल जिसमें लगी है महंगाई की आग। तो अब देखिए तेल पे कैसे पैसे बचाती हूँ मैं।
ये पाँच लीटर आपका आ रहा है कच्ची घानी, कितने का?
एक नौ सौ नब्बे रुपये का।
नौ सौ
इतनी कैलकुलेशन करते करते नौ सौ बीस दिख रहा है, नौ सौ नब्बे। तो भैया आप कह सकते हैं यहाँ पे तो महंगाई ने दिमाग भी घुमा दिया है।
नब्बे रुपये का। और ये है इंडिविजुअल एक सौ छिहत्तर का।
लेकिन अगर अगर मैं सेवेंटी सिक्स इंटू
छिहत्तर इंटू फाइव करूँ तो आठ सौ अस्सी का है, तो अच्छा खासा फ़ायदा मिल रहा है।
तो और मुझे ये अगर मैं तीन यूनिट लेती हूँ तो मुझे वन सेवेंटी फोर का मिलेगा, तो मैं छः यूनिट ले लेती हूँ। और जब मैंने ये बोला है कि स्टॉक करना है तो आप लोगों को सिर्फ लेते नहीं जाना है, एक्सपायरी भी चेक करनी है।
हाँ, पता चला कि इतना सारा सामान ले लिया, यूज़ ही नहीं है और तीन महीने बचे हैं एक्सपायरी को। देखो बुरा नहीं है तीन महीने, लेकिन आपने बहुत सारा सामान ले लिया तो फिर वो तो गया काम से।
हाँ, लेकिन एक्सपायरी और सामान ख़राब हो गया तो वो जो पैसे बचाए थे वो और डूब गए।
अगेन हम आ गए हैं शुगर पे। शुगर जो कि बेसिक नीड है हर दिन की।
हाँ,
तो आप क्या कैलकुलेट कर रहे हो?
मैं देख रही हूँ फाइव के जी का ये कह रहे हैं two thirty nine divided by five is equal to forty seven.
forty seven की पड़ रही है, जबकि मैं मैं लेता हूँ अभी जनरली साठ रुपये की आती है, साठ से अट्ठावन रुपये।
हाँ, लेकिन अगर आप छोटी लोगे, सिंगल लोगे
हाँ, सिंगल है फोर्टी सिक्स की या फोर्टी फाइव की, और इसमें पड़ रही फोर्टी सेवन की।
और ट्वेंटी फाइव यूनिट्स लेनी पड़ेगी। और क्योंकि गर्मी में काफ़ी सारा रूह अफ़ज़ा और नींबू पानी बनता है तो शुगर ज़रूरी है।
और यहाँ पे झुमरी के लिए ले लिए अंडे। गर्मियों में सिर्फ एक क्रेट ली है, सर्दियाँ होती तो ज़्यादा ले लेती। और ये सुनो विक्की की बातें, ऐसा लग रहा है सारी महंगाई की आग तो इसे ही लगी है।
तो मैं कल पता भाभी लाया था चिकन, रात में बनाया था, दो सौ सत्तर रुपये किलो है बाहर।
और यहाँ पे चिकन मिल रहा है एक सौ पचानवे रुपये का, वो भी फ्रेश। तो आप सोच ही सकते हैं कि ऐसे थोड़े थोड़े करके मैं कितने पैसे बचा लूँगी। और अब जो ये नींबू रखी है ना, इसको तो वापस ही रख दूँ, क्योंकि इनकी महंगाई से तो हमें लॉट्स भी नहीं बचा सकता। और बस सारा सामान लेके बिलिंग करा के पहुँच गई मैं घर।
तो यहाँ पे मैं राशन लेके घर आ गई हूँ और आके चेक भी करना बहुत ज़रूरी है कि जो जो लिस्ट में सामान है वो आ गया है।
दूसरा, जब हम बल्क में सामान ले आते हैं तो क्या होता है, घर में सारा सामान होता है। अब आपको ये टेंशन नहीं है कि क्या बनाए और क्या ना बनाए, क्योंकि आपकी पेंट्री में सारा राशन रखा है। और जब आपके घर में राशन नहीं होता है और आप एक एक चीज़ लेने मार्केट जाते हैं तो उससे क्या होता है, एक तो आपका पेट्रोल लगता है, और चलो पेट्रोल गाड़ी से नहीं जा रहे हैं तो पैदल जाने का टाइम लगता है। और जब आप मार्केट जाते हैं तो आपको लगता है चलो अब ये चाट खा लो या एक्स्ट्रा ये कुछ ले लो, तो उससे एक्स्ट्रा पैसे लग जाते हैं। जैसे कि आप तेल लेने गए थे पाँच सौ रुपये का और एक्स्ट्रा पार्किंग पेट्रोल दे के वो पड़ गया सात सौ रुपये का। अब जो हमें ये राशन स्टॉक करना है ना, वो हमारे थोड़ा सीजन पे भी डिपेंड करता है। जैसे कि अगर सर्दियाँ हैं जहाँ चीज़ें कम खराब होती हैं वहाँ आप ज़्यादा स्टॉक कर सकते हैं, यानी कि डेढ़ से दो महीने का। अगर गर्मी है तो कोशिश करें एक से डेढ़ महीने का स्टॉक करें, और अगर बरसात है तो मैं कहूँगी बीस से पच्चीस दिन का स्टॉक करें, क्योंकि इसमें राशन खराब होने का डर होता है। अब जैसे ये धूप मेरी एनर्जी चूस रही है, वैसे जब हम गाड़ियों को नीचे धूप में रखते हैं तो ये पेट्रोल चूसती है। अब इससे बचत कैसे करें? जैसे कि बहुत लोगों को अंडरग्राउंड पार्किंग मिलती है, लेकिन वो आलस करते हैं कि कौन जाए, तो इसके लिए आप गाड़ी को हमेशा अंडरग्राउंड या शेड में पार्क करें। गाड़ी में नाइट्रोजन हवा भराएं और ऐसे करने से आप लगभग दो हज़ार से बाईस सौ रुपये की बचत कर सकते हैं। और ये बचत जो हो रही है हम अपने में ही लगाएंगे यार, जिम ज्वाइन कर लो या अपने कोई और शौक पूरे कर लो। तो बस ऐसे ही आपको भी बचत करनी है थोड़ा सा दिमाग चला के। और अगर आपको ऐसी वीडियोस चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताना, मैं आपके लिए इस तरीके की वीडियोस और लाती रहूँगी। और हाँ, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.